आज हम सीखेंगे बाजार जाना सबसे पहले नाक मूँ को मास्क या कपड़े से ढखें प्लास्टिक की वही चपले पहने जो आपने सिर्फ बाहर आने जाने के लिए रखी है सामान लाने के लिए प्लास्टिक की बालती और साथ में 70% अलकोहल वाला छोटा सैनिटाइजर रख लें अब घर से बाहर निकलें बाहर अनावश्यक कुछ ना चुएं बाजार में सबसे 6 फुट की दूरी बना कर रखें और हाँ, ATM इस्तिमाल करने से पहले ATM का की बोर्ड सैनिटाइज करें पैसा निकाल कर कार्ड को भी सैनिटाइज करें खरीदे हुए सामान को बालती में डाल कर घर लाटें जी हाँ, करोना का खत्रा टला नहीं है इसलिए हमें बाजार जाने के नए नियम सीखने होगे साबधानी की आदतों के साथ जीना सीखना होगा आज हम सीखेंगे बाजार में पेमिंट करना पेमिंट हमेशा पेमिंट एप जैसे की भी मैप, गूगल पे, पे टीम या अपने बैंक एप से ही करने की कुशिश करें अगर दुकानदार को कैश दें तो जितने का सामान है उतने खुले पैसे दें दुकानदार से खुले नोट या सिक्कें ना लें इनमे वाइरस हो सकता है अगर लेने पड़ें तो उन्हें हाथ में ही रखें और घर पहुँचते ही कागज के नोटों को टीबल पर रख कर किसी और से उस पर गरम इस्तरी करवाएं सिक्कों को 70 प्रतिशत अलकोहॉल वाले हैंड सैनिटाइजर या साबुन और पानी से धोएं उसके बाद अपने हाथ भी साबुन से धोलें जी हाँ करोना का खत्रा टला नहीं है इसलिए हमें बाजार में लेंदेन के नए नियम सीखने होंगे साब्धानी की आदतों के साथ जीना सीखना होगा नए नियम अपनाएंगे करोना को हर दिए आज हम सीखेंगे कहीं बाहर से आने के बाद घर के अंदर कैसे जाएं घर का दर्वाजन ना चुएं, दर्वाजा खोलने के लिए किसी को घर के अंदर से बुलाएं, बाहर से लाया सारा सामान दर्वाजे के पास या किसी अलग जगह पर रख दें, अब सीधे बातरूम जाएं, हाथ और मूँ को 20 सेकंड तक साबुन से धोएं, अगर भीड भरी जगह पर गए हो, तो कपड़ों को डिटरजन्ट घोल में डुबो कर अच्छे से नहा ले, बाहर वाली चपल भी साबुन से धोले, जी हां, करोना का खत्रा टला नहीं है, इसलिए हमें बाहर से घर के अंदर आने के नए नियम सीखने होंगे, साफधानी की आदुतों के सा जीना सीखना होगा. जी हां, करोना का खत्रा टला नहीं है, इसलिए हमें लिफ्ट और सीडियों के इस्तमाल के नए नियम सीखने होंगे, साफधानी की आदुतों के साथ जीना सीखना होगा, नए नियम अपनाएंगे, करोना को हर जीना सीखना होगा.